अनुश्का शर्मा से टीम इंडिया के खिलाडी परिशान, शिखर की पतनी आयशा और अनुश्का में हुई अन्बन भारती एक क्रिकेट टीम के एशिया काप में शांदार प्रदर्शन से सभी खुश हैं भारत ने रीकॉर्ड साथ खिताब अपने नाम किया है भारत के बल्लेबाज और गेंद वाजों ने जबरदस्त प्रदर्शन को दर्शाया था भारत की कप्तानी कर रहें रोहित शर्मा की सभी नितारीफ भी किती साथ ही सलामी बल्लेबाज शिखर दवन की बल्लेबाजी को भी सभी ने खूब सराहा था इसके बाद टीम इंडिया आज से वेस्ट इंडीज के खिलाफ दो टेस्ट मैचों की सीरीज का अगास करने जा रही है आज से पहला टेस्ट राजकोट में खेला जाएगा जिसकी शुरुआत हो चुकी है इससे पहले खबर ये आ रही है कि टीम इंडिया मैदान में तो एक जुठो कर खेल रही है लेकिन रेसिंग रूम के अंदर टीम इंडिया का माहौल गर्म है वज़े ये बताई जा रही है कि टीम के कप्तान विराट कोहली और उनकी पतनी अनुषका की वज़े से टीम के कुछ खेलाडी परिशान है बताया जा रहा है कि अनुश्का के होने से टीम के खिलाडी अपने आपको असहेज महसूस कर रहे हैं और खुल कर बात नहीं कर पा रहे हैं इससे पहले यह बात भी सामने आई थी कि शिखरदवन की पतनी आयशा और अनुश्का के बीच कुछ अनबन के चलते भी इंडियन टीम में माहौल गर्म है बताया जा रहा है कि लंदन के एक मैच के दोरान विराट ने टीम प्रबंधन से तीन टिकट मांगे थे विराट ने अनुश्का, आयशा और खुद के लिए मैच के टिकट मांगे थे मैच के दोरान ही अनुश्का और आयशा के बीच किसी पारिवारिक बात को लेकर अनबन हो गई थी इसके अलावा बजह यह भी बताई जा रही है कि टीम इंडिया के खिलाडियों को अनुश्का के मीटिंग रूम में बैटने से भी समस्या थी जिसके चलते भी विराट टीम से थोड़े नाराज बताए जा रहे हैं टीम के एक अधिकारी ने मीडिया से बात करते हैं कहा कि इंग्लेंड में ऐसी बैठक जिस कमरे में होती थी वहाँ ही मसाज रूम है जिसमें कोई ना कोई खिलाडी मसाज कराता रहता था ऐसे में उनकी मौजूदगी ना मुम्किन है अधिकारियों ने अनिश्का के बल्ले बाजों के लिए होने वाली बैठक के दोरान मौजूद रहने से साफ इंकार किया था